हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग सेक्शन में TAP DRILL SIZE के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, TAP एक THREAD कटिंग टूल है जिसका इस्तेमाल अंदरूनी चूड़ियाँ काटने के लिए यानी कि इंटरनल थ्रेड्स काटने के लिए किया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर एक TAP की एक ड्राइंग दिखाई गई है जिसमें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये कुछ वेव्स बनी हुई हैं। तो ये THREAD हैं। तो जब हम इसको इंटरनल पोर्शन में चलाते हैं, DRILL में चलाते हैं, तो ये फॉर्म उभर कर आ जाती है। दोस्तों, यहाँ पर THREAD की कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स दिखाई गई हैं, जैसा कि ये MAJOR DIAMETER है, ये MINOR DIAMETER है। दोस्तों, यहाँ पर जो ये जो डिस्टेंस दिखाया गया है, ये जो डिस्टेंस दिखाया गया है, ये आपका डेप्थ ऑफ THREAD है और यही फॉर्मेशन TAP जो है वो क्रिएट करता है। तो यहाँ पर ये जो THREAD का जो साइड वाला पोर्शन है, ये FLANK दिखाया गया है, ये FLANK एंगल है, यही THREAD एंगल रहता है। BSW के केस में ये 55 डिग्री रहता है और मीट्रिक के केस में 60 डिग्री रहता है। जो टॉप मोस्ट पार्ट होता है वो हमारा CREST है, जैसे यहाँ दिखाया गया है। जो अंदरूनी पार्ट है वो हमारा ROOT कहलाता है। और दो चूड़ियों के बीच में जो डिस्टेंस है, जो यहाँ दिखाया गया है, ये हमारा PITCH है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो हमें जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर एक जो इंटरनल THREAD है उसको डिटेल फॉर्म में दिखाया गया। जो ये अंदरूनी पोर्शन है उसको ये, ये MINOR DIAMETER है, ये आपका MAJOR DIAMETER है और ये आपका PITCH डायमीटर है। PITCH डायमीटर, MAJOR DIAMETER और MINOR DIAMETER के बीच में जो एक्टिव पोर्शन होता है, जहाँ पे जो नट और बोल्ट जहाँ मैच करते हैं, वो पोर्शन हमारा कहलाता है। और ये जो एंगल दिखाया गया है ये हमारा THREAD एंगल है। ये BSW के केस में 55 डिग्री रहता है और मीट्रिक के केस में 60 डिग्री रहता है। और जो THREAD के बीच में जो डिस्टेंस रहता है वो हमारा PITCH कहलाता है, वो ये हमारा है। और MINOR DIAMETER और MAJOR DIAMETER के में जो डिफरेंस है, जो सिंगल साइड पे रहता है, वो आपका SINGLE DEPTH OF THREAD है और यही फॉर्मेशन हमारा TAP क्रिएट करता है। दोस्तों, जो थ्रेड्स रहती हैं वो विभिन्न प्रकार की रहती हैं, जैसे एक वी THREAD रहता है और वी THREAD में हमारे पास BSW THREAD है, B S British standard Whitworth THREAD जिसे कहते हैं, फिर उसके बाद में ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप THREAD रहता है, ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन THREAD है, ब्रिटिश एसोसिएशन THREAD है, AMERICAN NATIONAL THREAD है जिसका एंगल 60 डिग्री रहता है, METRIC THREAD है उसका एंगल भी 60 डिग्री रहता है, BA THREAD का एंगल साढ़े सैंतालीस डिग्री रहता है और BSW, BSP और BSF THREAD का एंगल जो है वो 55 डिग्री का रहता है। दोस्तों, उसके बाद में कुछ थ्रेड्स रहती हैं हमारे पास, SQUARE THREAD है। अब SQUARE THREAD तो SQUARE THREAD ही होता है। मॉडिफाइड SQUARE THREAD के केस में हमारे पास एक्मे THREAD रहती है, BUTTRESS THREAD रहती है और KNICKLE THREAD रहती है। आइए इनकी फॉर्म देख लेते हैं।
दोस्तों बी एस डब्ल्यू के केस में ये we thread ही रहती है और उसका एंगल पचपन डिग्री का रहता है। BA thread के केस में जो ये दो थ्रेड्स के बीच में जो एंगल है, ये हमारा साढ़े सैंतालीस डिग्री का रहता है। METRIC THREAD के केस में जो दो थ्रेड्स के बीच में जो एंगल रहता है वो हमारा सिक्सटी डिग्री का रहता है और AMERICAN NATIONAL THREAD के केस में भी सिक्सटी डिग्री का ही रहता है और ये सारी we thread की फॉर्म्स हैं। दोस्तों यहाँ पर एक SQUARE THREAD दिखाई गई है। दोस्तों SQUARE THREAD में ROOT और CREST दोनों ऑलमोस्ट बराबर रहते हैं। ये CREST है और ये ROOT है, ये ऑलमोस्ट बराबर रहते हैं और उनकी विड्थ भी लगभग बराबर रहती है। और जो एक्मे THREAD है उसमें जो उसकी शेप है ट्रेपेजॉइडल रहती है, तो ये ट्रेपेजॉइडल शेप दिखाई गई है और इसका जो एंगल है वो 29 डिग्री का रहता है। दोस्तों ब्रिटिश एक्मे THREAD 29 डिग्री रहती है और मीट्रिक एक्मे THREAD का एंगल 30 डिग्री रहता है, तो 30 डिग्री और 29 डिग्री बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दोस्तों यहाँ पर ये एक BUTTRESS THREAD की एक डायग्राम दिखाई गई है जिसका एंगल ये 45 डिग्री दिखाया गया है। ये एक तरफ से स्ट्रेट और दूसरी तरफ से फ्लैट 45 डिग्री का रहता है। और जो KNICKLE THREAD है वो ये रेडियस फॉर्म में है, तो ये रेडियस वाली THREAD जो ग्लास बॉटल्स होती थी, जो मेडिसिन वगैरह की जो बॉटल्स आती थी उसके ऊपर ये थ्रेड्स होती थी। और जो ये BUTTRESS THREAD है ये हमारी जो टूथपेस्ट का जो ट्यूब होती है उसके नेक पर हमारे BUTTRESS THREAD होती हैं। दोस्तों ये BSW THREAD दिखाई गई है जिसमें ये MINOR DIAMETER, MAJOR DIAMETER और 55 डिग्री का एंगल है। और जो SINGLE DEPTH OF THREAD वो ये है, MINOR DIAMETER और MAJOR DIAMETER के बीच में जो डिफरेंस है सिंगल साइड से, तो SINGLE DEPTH OF THREAD है। तो दोस्तों TAP DRILL SIZE निकालने के लिए एक मेजर सूत्र हमारे पास है, TAP DRILL SIZE is equal to MAJOR DIAMETER minus two into SINGLE DEPTH OF THREAD. दोस्तों SINGLE DEPTH OF THREAD है जो चूड़ी का वो हमारा decimal six four zero three into pitch से निकल कर आता है और जो PITCH है वो हमारी एक इंच बटा नंबर ऑफ टीपीआई। तो दोस्तों टीपीआई THREAD पर इंच है, एक इंच के डिस्टेंस में कितनी चूड़ी आ रही है वो हमारा टीपीआई कहलाता है। और यदि एक इंच को हम 25.4 रखें तो 25.4 divide by number of TPI, यहाँ से हमारा PITCH निकल कर आ जाता है और इसका इस्तेमाल हम लोग SINGLE DEPTH OF THREAD निकालने के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ से PITCH निकाल लें, यहाँ से PITCH निकाल लेंगे और इस PITCH को यहाँ पर इंसर्ट कर देंगे तो SINGLE DEPTH OF THREAD निकल कर आ जाएगा और SINGLE DEPTH OF THREAD को निकाल कर MAJOR DIAMETER में से माइनस कर देंगे तो हमारा TAP DRILL SIZE निकल कर आ जाएगा। तो आइए एक एग्जांपल देखते हैं। Find TAP DRILL SIZE for half inch twelve T P I B S W THREAD. तो जो हाफ इंच का जो THREAD रहता है उस पर बारह टी पी आई की THREAD रहती है, यहाँ पर दिया गया है। और यदि नहीं भी दिया गया हो तो हम लोग टेबल से निकाल सकते हैं। तो इसका MAJOR DIAMETER हाफ इंच ही है which is equal to twelve point seven millimetre. तो एक इंच हमारा पच्चीस पॉइंट चार मिलीमीटर रहता है तो हाफ इंच ही ट्वेल्व पॉइंट सेवन मिलीमीटर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है कि बारह टी पी आई हैं तो हम लोग PITCH निकाल लेते हैं। तो PITCH जो है पच्चीस पॉइंट चार divide by number of T P I, तो पच्चीस पॉइंट चार डिवाइडेड बाई बारह तो two point one one six millimetre निकल कर आ जाता है।
अब सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD जो है हमारा, उसके लिए फार्मूला है major diameter minus, sorry, single depth of thread जो है वो हमारा decimal six four zero three into pitch, यहाँ से निकल कर आ गया। तो ये यहाँ से हमारा 1.35 मिलीमीटर निकल कर आ गया सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD. तो अब हमारा जो TAP DRIll SIZE है वो major diameter minus two into single depth of thread. तो सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD हम लोग निकाल चुके हैं। तो TAP DRIll SIZE 12.7 माइनस दो गुणा एक दशमलव तीन पाँच, तो यानी कि 12.7 से जब हम 2.7 माइनस करते हैं तो 10 मिलीमीटर निकल आया था। तो हाफ इंची THREAD के लिए जो हमारा DRIll होगा वो हमें 10 मिलीमीटर का करना होगा, तब हमारी परफेक्ट चूड़ी बनेगी, परफेक्ट वी शेप की चूड़ी बनेगी। आइए क्वेश्चन और करके देखते हैं। Find tap drill size for 1 inch A T P I B S W thread. दोस्तों यहाँ पर 1 इंच की चूड़ी पर आर टी पी आई की चूड़ी रहती है 1 इंच के डायमीटर पर, और ये BSW THREAD है। तो इसका MAJOR DIAMETER 25.4 1 इंच है तो 25.4 मिलीमीटर रहता है। T P I R T P I दिया गया है तो PITCH निकाल लेते हैं हम लोग। 25.4 divide by number of T P I, तो 25.4 डिवाइड बाई 8 is equal to 3.175 millimetre. अब सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD के लिए फार्मूला है decimal six four zero three into pitch, और PITCH हमारी 3.175 है, तो डेसिमल 6403 से जब इसको गुणा करते हैं तो 2.032 मिलीमीटर है। और TAP DRIll SIZE हमारा major diameter minus two into single depth of thread, जैसा कि यहाँ पे सूत्र में दिखाया गया, सूत्र में दिखाया गया। और TAP DRIll SIZE हमारा 25.4 माइनस दो गुणा दो दशमलव जीरो तीन दो, तो हमारा निकल कर आता है 21.336 मिलीमीटर। तो दोस्तों हम लोग इसको 21.4 मिलीमीटर ले सकते हैं क्योंकि नियरली वही रहेगा, 21.4 है, या हमारे पास जो इसका नियरेस्ट साइज़ अवेलेबल हो इसकी प्लस साइज़ में वो हम लोग DRIll ले सकते हैं। तो 1 इंच की चूड़ी काटने के लिए, 1 इंच की BSW चूड़ी काटने के लिए 21.4 मिलीमीटर के आसपास का DRIll हम लोगों को मारना पड़ेगा, यानी कि 21.4 से थोड़ा सा अधिक 21.4, 21.5 मिलीमीटर DRIll हम मारेंगे तो चूड़ी हमारी बहुत अच्छी कट कर आएगी। दोस्तों BSW THREAD में TAP के लिए DRIll SIZE निकालने के लिए एक सूत्र हमारे पास और रहता है, हालाँकि मैं इसका समर्थन ज़्यादा नहीं करता। सही फार्मूला तो जो पीछे हमने कैलकुलेशन करी है, सही फार्मूला तो यही वाला है, लेकिन मैं इसका समर्थन नहीं करता। लेकिन फिर भी कुछ किताबों में tap drill size equal to major diameter गुणा सात बटा आठ इंच घटा एक बटा बत्तीस इंच, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया। तो आइए इसका भी एक न्यूमेरिकल करके देख लेते हैं। Find tap drill size for एक बटा चार इंच BSW THREAD. तो एक बटा चार इंच की BSW THREAD के लिए हम लोगों को TAP DRIll SIZE निकालना है। तो MAJOR DIAMETER हमारा एक बटा चार इंच निकल कर आ गया। Tap drill size equal to, जैसा कि सूत्र है, MAJOR DIAMETER इंटू सात बटा आठ इंच घटा एक बटा बत्तीस इंच। तो एक बटा चार गुणा सात बटा आठ घटा एक बटा बत्तीस, तो सात बटा बत्तीस घटा एक बटा बत्तीस अर्थात छः बटा बत्तीस अर्थात तीन बटा सोलह इंच। तो तीन बटा सोलह इंच का TAP DRIL SIZE निकल कर आ गया, यानी कि एक बटा चार इंच की चूड़ी काटने के लिए हम लोगों को तीन बटा सोलह इंच का DRIL करना होगा। दोस्तों यहाँ पर एक METRIC THREAD की प्रोफाइल दिखाई गई है। इसमें ये MINOR DIAMETER है, ये MAJOR DIAMETER है, ये सिक्सटी डिग्री का एंगल रहता है और दो चूड़ियों के बीच में जो डिस्टेंस रहता है वो हमारा PITCH कहलाता है। और single depth of thread major diameter minus minor diameter का सिंगल साइड से जो है वो यहाँ पे सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD दिखाया गया है। दोस्तों TAP DRIL SIZE निकालने, METRIC THREAD का TAP DRIL SIZE निकालने के लिए सूत्र हमारे पास है major diameter minus two into single depth of thread. तो सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD निकालने के लिए सूत्र हमारे पास है zero point six one three four into pitch, और PITCH जो है वो हमें हमेशा क्वेश्चन में दी गई होती है या फिर हम लोग टेबल से निकाल सकते हैं। तो आइए देखते हैं, एक क्वेश्चन करके देखते हैं। Find tap drill size for M ten into one point two five metric thread. तो इसमें हम लोगों को क्या क्या दिया गया है, MAJOR DIAMETER दिया गया है दस मिलीमीटर, तो एम टेन है तो इसका जब MAJOR DIAMETER रहता है तो दस मिलीमीटर हम लोगों ने लिख लिया। और जो ये वन पॉइंट टू फाइव दिया गया है ये हमारी चूड़ी की PITCH है, तो वन पॉइंट टू फाइव चूड़ी की PITCH आ गई। अब सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD निकालने के लिए सूत्र हमारे पास decimal six one three four into pitch, तो decimal six one three four into one point two five तो point seven six six millimetre निकल कर आ गया। और TAP DRIL SIZE जो है हमारा major diameter minus two into single depth of thread जैसा कि है, तो दस घटा दो गुणा दशमलव सात छः छः यानी कि eight point four six millimetre निकल कर आ गया। यानी कि eight point four six millimetre का यदि हम DRIL मारेंगे तो हमारा जो चूड़ी है वो अच्छे से कटेगी और फुल डेप्थ की चूड़ी कटेगी। लेकिन एट पॉइंट फोर सिक्स का DRIL शायद हम लोगों को नहीं मिल पाएगा, तो एट पॉइंट फाइव मिलीमीटर का DRIL तो आसानी से हमें मिल जाएगा। तो एट पॉइंट फाइव मिलीमीटर का DRIL हम लोग अगर मारेंगे दस मिलीमीटर PITCH की चूड़ी काट, M ten into one point two five millimetre की चूड़ी काटने के लिए, तो बहुत परफेक्ट प्रोफाइल हमारी आएगी, परफेक्ट भी आएगा। आइए कुछ और करके देखते हैं। Find tap drill size for M eighteen into two metric thread. दोस्तों यहाँ पर MAJOR DIAMETER अठारह मीटर दिया गया है और PITCH दो मीटर दी गई है। सिंगल डेप्थ ऑफ THREAD जो है वो हमारा decimal six one three four into pitch है, और जब इसको दो से गुणा करते हैं तो one point two two six eight millimetre निकल कर आ जाता है। Tap drill size equal to major diameter minus two into single depth of thread, तो अट्ठारह घटा दो गुणा एक दशमलव दो दो छः आठ तो हमारा सूत्र से इस प्रकार से निकल कर आता है हमारा TAP DRIL SIZE पंद्रह दशमलव पाँच चार मिलीमीटर। तो दोस्तों यदि हम हमें एम एटीन इंटू टू की मीट्रिक चूड़ी काटनी हो तो DRIL हमें पंद्रह पॉइंट पाँच चार का मारना होगा, या हम पंद्रह पॉइंट पाँच चार का DRIL मारेंगे तो एकदम परफेक्ट प्रोफाइल निकल कर आएगी। लेकिन पंद्रह पॉइंट पाँच चार मिलीमीटर का DRIL तो हमें आसानी से नहीं मिलेगा, तो हम पंद्रह पॉइंट छः का DRIL मार सकते हैं। तो पंद्रह पॉइंट छः का DRIL यदि हम मारेंगे तो metric M eighteen into two metric thread हमारी परफेक्ट कटेगी, उसकी प्रोफाइल बहुत अच्छी कटेगी। दोस्तों इस प्रकार की वीडियोस हम लोग लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों आज हम लोगों ने TAP DRIL SIZE निकाला। TAP DRIL SIZE में हम लोगों ने BSW THREAD का TAP DRIL SIZE किस प्रकार से निकालते हैं, METRIC THREAD का TAP DRIL SIZE किस प्रकार से निकालते हैं। दोस्तों METRIC THREAD और BSW THREAD का ही TAP DRIL SIZE ज़्यादा पॉपुलर है लोकल में। BA THREAD और AMERICAN NATIONAL THREAD इत्यादि या SQUARE THREAD का हम लोगों को TAP से चूड़ी काटने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती, इसलिए हम लोग METRIC THREAD और BSW THREAD के बारे में ही हम लोगों ने डिस्कस किया। तो आज हम लोगों ने TAP DRIL SIZE निकालना सीखा। बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल पे। धन्यवाद।